हे गाइस welcome back कैसे हैं आप सब? दोस्तों, आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगी मोटापा किसी भी किस्म का हो, पीसीओडी है, पीसीओएस है, सिटिंग जॉब है, या फिर आपके पास वक्त नहीं है जिम में वर्कआउट करने का, किस तरह से हम फैट को लूज कर सकते हैं, फैट को हमेशा के लिए बाय बाय बोल सकते हैं। देखिए, एक्सरसाइज तो कंपल्सरी है ही है। आप घर पे भी बैठे हैं, सिटिंग जॉब भी है, तब भी आपको एक्सरसाइज तो करनी पड़ेगी। बिना एक्सरसाइज के मैं बिल्कुल भी नहीं कहूँगी, है ना। जब तक आप अपनी टांगों को, बाहों को इधर उधर हिलाओगे नहीं, डुलाओगे नहीं, तब तक फैट लूज होने का तो बनता ही नहीं है। तो एक्सरसाइज कंपल्सरी है, पहले ही बता देती हूँ। आप धीरे धीरे करके स्टार्ट कर लीजिए, लेकिन एक्सरसाइज कंपल्सरी है। कौन सी एक्सरसाइज है वो यहाँ पे एक आई बटन होगा, वहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो मेरी वीडियो निकल जाएगी, या फिर मैं वीडियो के बिल्कुल एंड में क्लिप लगा दूंगी, वहां पे क्लिक करके आप सीधा वीडियो पे पहुंच जाएंगे, ठीक है। तो एक्सरसाइज का तो ये हो गया। और सुबह सुबह आपने करना क्या है जिससे आपको जो चीज़ लेनी है, जो आपको अंदर से डिटॉक्सीफाई करेगी आपकी बॉडी को, फैट को लूज करने में आपकी बहुत बहुत सारी हेल्प करेगी। पीसीओएस है, पीसीओडी है, कोई भी इशू है जिसकी वजह से मोटापा, चर्बी आपकी बॉडी पे चढ़ी जा रही है, चढ़ी जा रही है, चढ़ी जा रही है, हमने कम कैसे करनी है, आज का मेथड वही है। ध्यान से और बड़े आराम से इस वीडियो को देखिएगा, फॉलो कीजिए। चलिए देखते हैं नुस्खा, रेमेडी, कैसे हमने अपने फैट को कम करना है। Let's get started.
तो दोस्तों, सबसे पहले मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ गुड वाइब्स की ये वाली एक Herbal Tea जो स्किन को इल्यूमिनेटिंग करती है, रिलैक्सिंग करती है और स्किन को काफ़ी बढ़िया बनाती है। तो गुड वाइब्स की बिल्कुल नेचुरल है, हर्बल है। आप इसको पूरा बनाने का तरीका भी जैसे आप नॉर्मल चाय बनाते हैं बिल्कुल वैसे ही इसको बनाना है, जैसे कि यहाँ पे लिखा है। और मैं इसको बना के भी दिखाऊंगी आप लोगों को, don't worry. तो यहाँ पे जो चीज़ है इसके अंदर अगर इसके इंग्रेडिएंट की बात करूँ तो Nettle, Moringa, आंवला, Cinnamon, जिंजर, ये सब फैनल, पेपर, मिंट, ये सब इसके अंदर डाला गया है जो आपकी बॉडी को भी रिलैक्स रखता है। फेनुग्रीक है, टर्मरिक है, इसके अंदर कुमीन है जो आपके वेट लॉस में आपकी बहुत मदद करता है। ये टी जो है स्किन को तो एलिमिनेट करती करती है, साथ में आपकी बॉडी में से फालतू की चर्बी निकालने में बहुत हेल्प करती है। बिल्कुल सीधा सा तरीका है इसको बनाने का, जैसे कि
तो दोस्तों सबसे पहले मैं गैस को ऑन करूंगी, उसके ऊपर 150 ml वाटर जो है वो एक पैन के अंदर डाल दूंगी। और अब मैं इसके अंदर एक चम्मच डालूंगी ग्रीन टी का, इसे अच्छी तरह से उबाल लूँगी और फिर इसे 3 से 5 मिनट तक इसी तरह से पैन में ही रखूँगी और फिर इसे छान लूँगी। तो ये मेरी चाय सुबह की बनके तैयार हो गई है। अब अगर आप स्टार्ट कर रहे हैं, आपको टेस्ट बिल्कुल भी बहुत डिफरेंट लगता है, बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता, तो आप इसके अंदर एक चम्मच जो है हनी का यूज़ कर सकते हैं। उसके अलावा कुछ नहीं, सिर्फ हनी आप इसके अंदर डाल सकते हैं। अदरवाइज़ मैं आपको रिकमेंड करूँगी कि आप इसी तरह से इसे पीजिए। ये आपकी बॉडी को बहुत रिलैक्स रखती है, बहुत अच्छी होती है। सभी हर्ब्स हैं ये जो आपकी बॉडी के ऊपर काम करने में आपकी बहुत सहायता करने वाले हैं।
हर रोज़ एक कप चाय, लेकिन कुछ इस तरीके से ज़रूर पीजिए अगर आप अपने वेट को कम करना चाहते हैं, वेट लूज़ करना चाहते हैं, फालतू की चर्बी को कम करना चाहते हैं, ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी।
एंड टी जो है बिल्कुल हर्बल है, बहुत बढ़िया है, तो आप इसका यूज़ कीजिए। अगर आप इसे यूज़ नहीं करना चाहते हैं तो नेक्स्ट आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ हर्बल टी। अगेन इसके अंदर जैसे कि पिछली वाली के अंदर डाला गया था Chamomile एंड Nettle, और इसके अंदर है Tulsi Cinnamon है इसके अंदर। डिटॉक्सीफाई करता है बॉडी को एंड सूद करता है हमारी स्किन को। दोस्तों पूरी बॉडी को अगर आप सूद करना चाहते हैं, स्किन बहुत मुलायम बच्चों की तरह सॉफ्ट हो, तो आप इसका यूज़ कीजिए। ये भी बहुत बढ़िया एंड बहुत परफेक्ट है, हर्बल है, गुड वाइब्स का है। इनको परचेजिंग लिंक जो है वो सब मैं आपको नीचे दे दूंगी। अब मैं जो शेयर करने वाली हूँ वेट लॉस में आपकी मदद करने वाली है चाय, तो वो ये है। यहाँ पे मैं आपके पास तीन चाय मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ, green tea, green tea, green tea. दोस्तों ये वाली जो ग्रीन टी है इसके अंदर हिबिस्कस है, रोबियोस है, स्किन को ग्लोइंग भी बनाएगा, स्किन को प्योरीफाई भी करेगा और वेट लॉस में आपकी बहुत मदद करने वाली है ये वाली ग्रीन टी। दूसरी है इसके अंदर भी मोरिंगा है, लेमोग्रास है, रेजुविनेटिंग भी करेगा, मूड अपलिफ्टिंग भी है। अगर आपको लगता है पीरियड्स के दौरान या फिर वैसे भी आपके मूड बहुत स्विंग करते हैं, बहुत चिचड़े हैं आप और आपको लगता है कि आप बहुत ज़्यादा जल्दी से ही एकदम गुस्सा आ जाता है आप लोगों को, तो आप इस ग्रीन टी का इस्तेमाल कीजिए। बॉडी को रिलैक्स रखने में, फैट को ख़त्म करने में बहुत हेल्प करती है। जो नेक्स्ट है chamomile lemongrass calming skin glowing green tea, तो इसके अंदर भी सब कुछ ही आ जाता है, आप इसका यूज़ भी कर सकते हैं। ये भी बहुत परफेक्ट है, बनाने का तरीका सबका सेम ही है। सभी जो मैंने चाय आप लोगों के साथ शेयर की हैं पांचों की पांचों, सब वेट लॉस में बहुत हेल्प करती हैं और साथ साथ आपका वेट तो लॉस करती हैं, साथ में स्किन को रेजुविनेट करने में, स्किन को ग्लोइंग बनाने में आपकी बहुत मदद करती हैं। दोस्तों अगर आप अपने वेट को कम करना चाहते हैं सुबह की चाय के साथ, सुबह की चाय के साथ अपने वेट को कम कीजिए, शुरुआत कीजिए दिन की कुछ इस तरह से।
सो गाइज कैसा लगा वीडियो? आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। तो जो भी चीज़ें यूज़ की हैं और अगर कुछ खरीदने वाली हैं तो डिस्क्रिप्शन बार में मैंने दे दिया है सबका लिंक, वहां से परचेज कर सकते हैं। इसके रिलेटेड अगर कोई जानकारी, कोई भी इन्फॉर्मेशन आप जानना चाहते हैं, नीचे मुझे क्वेश्चन कर सकते हैं। अब आप सबके, इवन आपने अभी देखा भी होगा तो मैं सभी कमेंट के रिप्लाई करती हूँ, क्योंकि मुझे पता है आपके कमेंट मेरे लिए बहुत ज़रूरी हैं और आप लोगों के लिए भी जानना बहुत ज़रूरी हो जाता है कि आप लोग मुझे कमेंट करते हैं, बाद में आके पूछते हो कि उसका आंसर मुझे मिला नहीं मिला, मिला नहीं मिला। तो यस ऑफ कोर्स आप लोगों के क्वेश्चंस के आंसर मैं ज़रूर दूंगी। नीचे मुझे ढेरों भर भर के कमेंट करें, मुझे बहुत अच्छा लगता है वो कमेंट पढ़ के। अगर आप मुझे पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा, उससे मेरी हौसला अफजाई हो जाती है। तो मिलती है नई वीडियो में। Bye bye, take care, love you all.